यूट्यूब पे ऐसा क्या हो रहा है कि जो कभी दोस्त होते थे, आज के टाइम पे Controversy स्टार्ट कर चुके हैं। बेशक खुलेआम आके सोशल मीडिया पे नहीं लड़ रहे हैं, लेकिन कमेंट सेक्शन में जाएँ तो बहुत सारी चीजें सुनने में आ रही हैं। तो आखिर Sachin मनीषा और Sarita दारेक जी के बीच में क्या हुआ? Saritajethudarak, राइट? तो आप लोग इनकी वीडियोस देखते ही होंगे। मुझे भी अभी कुछ टाइम पहले मैंने सुबह भी वीडियो डाला था, मैंने जैसे कामिनी निकी पे मैं वीडियोस बनाती हूँ, फिर मैंने ankushsaxsena इनकी वीडियोस थोड़े देखे, उसके बाद धीरे धीरे मैंने Sachin मनीषा की भी वीडियोस देखने स्टार्ट किए। लेकिन रिसेंटली जो एक दो दिन से बहुत सारी चीजें लोग बात कर रहे हैं कि एक्चुअली में क्या हुआ। कुछ लोग Sachin और जो Sarita जी हैं, Sarita जी को लोग कह रहे हैं कि इनको एटीट्यूड है, इनको घमंड है, पैसे का घमंड है। उधर जो Sachin है उसको कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई ये तो हमेशा Controversy व्यूज के लिए इस तरह की चीजें कर रहे हैं, लेकिन जो ये लोग तो दोस्त हुआ करते थे, तो आखिर ऐसा क्या हुआ? हाँ, आज भी मैंने इनके वीडियोस पे कुछ कमेंट्स देखे हैं जिसमें दोनों जवाब दे रहे हैं। कोई कह रहा है कि Sachin की इंसल्ट करी Sarita जी ने, इतने सारे यूट्यूबर्स आए थे, मेरे ख्याल से 30-40 क्रिएटर्स थे, तो आपने क्यों उनकी इंसल्ट करी? उनके सब्सक्राइबर्स पूछ रहे हैं, तो वहीं पे Sarita जी उन सब्सक्राइबर से बोल रही हैं कि पहले उनसे पूछ के आओ कि ऐसा उन्होंने क्या करा था उस दिन, जिस दिन जिसलिए मैंने इंसल्ट करी, right? So friends, welcome to my channel, it's me Swati. जो ये Controversy है ये आप लोगों को भी पता चल चुकी होगी, इस पे काफी सारे रिएक्शन चैनल्स वाले वीडियोस भी बना रहे हैं। मैंने थोड़ा लेट बनाया, हालाँकि मुझे पता तो चल गई थी चीजें, मैंने सुबह आपने देखा था, थंबनेल में भी बताया था। कामिनी जी के वीडियोस में मैं रिएक्शन देती हूँ, लेकिन काफी लोग मुझसे कह रहे थे इस पे भी आप बात करो, तो चलिए मैं आज रिएक्शन देती हूँ। बाकी जितना मैंने Sachin को जाना है, देखिए, क्योंकि कामिनी जी के लिए भी इन्होंने एक वीडियो बनाया था इनके हस्बैंड के लिए, जो कि वीडियो आज नहीं है सोशल मीडिया पे, लेकिन एक्चुअली में ना उस वीडियो को देख के एक काइंड ऑफ जो इंप्रेशन आता है इंसान का, ठीक है, मैं यहाँ ये नहीं कहूंगी क्योंकि मैंने इनको बहुत टाइम से फॉलो अप नहीं किया है, देखा नहीं है कि बिल्कुल वैसे यूट्यूबर हैं, अच्छे यूट्यूबर नहीं है, ठीक है, इनका कंटेंट भी आपने देखा है, थोड़ा फैमिली वाला कंटेंट होता है अपनी, लेकिन कुछ मैंने हमेशा से ना चीजें इनकी देखी हैं जो मुझे पसंद नहीं आती, चाहे वो अपनी मदर से जिस तरह से बिहेव करते हैं, अपने घर के लोगों से लड़ते हैं व्यूज के लिए, और जिस तरह के टाइटल्स लगाते हैं। ठीक है, आप यूट्यूब पे हैं, कई बार क्लिक बेट्स भी करेंगे, लेकिन एक्चुअली में ये चीजें ना अच्छी नहीं लगती। अगर आपके नाम है, आपके सब्सक्राइबर्स जल्दी ही 1 मिलियन भी होने वाले हैं, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं बिहार के बहुत टॉप पे है ये यूट्यूबर, इनकी वीडियो भी अभी मैंने सुबह वाले वीडियो में बोला, इनकी एक वीडियो ट्रेंडिंग आई है जहां पे इनकी जो भांजी है जिसको कुकड़ी बोलते हैं, ठीक है, उसका इन्होंने दिखाया था फर्स्ट वीडियो, उसके बाद इनका एक नेगेटिव टाइटल वाला वीडियो आ गया था, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यही कहना चाहती हूँ कि इतने बड़े अगर आप लोग यूट्यूबर्स हो, बिहार, बिहार से हो, कहीं से भी हो, मैं यहाँ पे ये नहीं कहूंगी सिर्फ बिहार से ही, लेकिन जो लोग देखते हैं आपको उनको एक अच्छा कंटेंट दीजिए, ठीक है। आज आपके पास इतना सब्सक्राइबर बेस हुआ है, ठीक है, और मैं यहाँ पे ये भी नहीं कहूंगी कि लोग क्यों, लोग ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हैं। क्या ल-, पारिवारिक मुद्दे, पारिवारिक झगड़े, इन्हीं में मसाला मिलता है। आप लोगों को कुछ अलग चीज़ अगर हटके इनफैक्ट इनके अभी कुछ टाइम पहले ये थाईलैंड गए थे, वहाँ के वीडियोस को इतना लोगों ने पसंद नहीं किया। क्यों? क्योंकि लोगों को वही आदत हो गई है ना पारिवारिक झगड़े और ये सब चीज़ देखने की। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो आज का इनका वीडियो अगर आपने देखा होगा, ये कुकड़ी को हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया। तो बर्थडे सेलिब्रेशन हुई थी, केक कटिंग वगैरह हुई थी। अब बोला जा रहा है कि उसने केक एक्सेस में खा लिया, फ़ूड पॉइजनिंग हो गई, ठीक है। तो मुझे लगता है कि कुछ लोगों का कहना है डिहाइड्रेशन हो गया, गर्मी बहुत थी, गर्मी तो बिल्कुल है। और मैं यहाँ पे अपने वीडियो के माध्यम से भी कहना चाहती हूँ, क्योंकि मैं इंडिया के बाहर हूँ, जर्मनी में हूँ, आप लोग कोशिश करिए जहाँ पे भी इंडिया में बहुत जगह, हर ऑलमोस्ट हर जगह ही काफ़ी गर्मी है, तो आप लोग प्लीज़ अपने आप को हाइड्रेट रखें, खूब पानी पीजिए, कोकोनट वाटर पीजिए, ठीक है, जितना आप लोग पी सकते हैं कोशिश करिए पानी पीजिए, घर में ही रहिए, आफ्टरनून में कहीं बाहर ना जाएं। तो वही उससे रिलेटेड इनका वीडियो है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, एडमिट है और I hope जल्दी वो डिस्चार्ज हो जाए, ठीक हो जाए। बच्ची है छोटी, उसके लिए प्रे करिए। तो इनके कमेंट सेक्शन में कुछ सब्सक्राइबर्स हैं, देखिए कॉमन सब्सक्राइबर्स हैं। मैंने जब नेहा आशीष तिवारी की वीडियोस देखी है, वहाँ पे मुझे ये जैसे मैंने बताया था इनका पूरा गैंग गैंग है, मतलब काफ़ी यूट्यूबर्स हैं जो मिलके वीडियोस बनाते हैं, कोलैबोरेशन करते हैं। उसमें मैंने इनको Sachin को सबसे पहले देखा था, राइट। वहाँ पे मैंने Sarita जी को भी देखा था। लेकिन जब अब चीज़ें मैं देख रही हूँ कि इन दोनों में ये लोग दोस्त थे, आखिर ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आज इन लोगों में भी प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है, ठीक है। कोई उनको प्ले बॉय कह रहा है। हाँ जी, अगर आप Sarita जी के कमेंट सेक्शन में जाओ तो वहाँ पे किसी कमेंट में किसी ने लिखा हुआ है कि प्ले बॉय बोला गया। वहां पे आज Sachin ने भी अपनी वीडियोस में कमेंट सेक्शन में लोगों से बोला है कि आप मुझे ईमेल पे करो और स्क्रीनशॉट्स भेजो, जहां पे लोग कह रहे हैं कि Sarita जी और उनके हस्बैंड इस तरह की चीजें इंस्टाग्राम पे भेज रहे हैं या डीएम कर रहे हैं। तो आखिर ऐसी चीजें क्या हुई है, हाँ, जो इतनी सारी चीजें बातें बढ़ती जा रही हैं। वैसे ये भी कहा गया है कि इंस्टाग्राम पे अनफॉलो किया जा रहा है। क्या नेहा आशीष तिवारी को Sarita जी ने अनफॉलो कर दिया? भाई आखिर ऐसा क्या हुआ है? और चीजें जो इतनी अच्छे से थी अब एकदम से चीजें खराब होती हुई दिख रही हैं सोशल मीडिया पे, राइट। तो चलिए मैं आपको कुछ कमेंट्स के जरिए आपको इस सिचुएशन को समझाने की कोशिश करती हूँ। और अगर आप लोग मेरे से आ, मेरी बातें अगर आप लोगों को आप बिल्कुल इत्तेफाक रखते हैं तो नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। सबका अपना point of view and I completely respect. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो <clears throat> अगर हम लोग Sarita जी के कमेंट सेक्शन में जाएं, ठीक है, Sarita जी के कमेंट सेक्शन में आ, कई सारे इनके सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है, वो उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर आपके घर में किसी को आपने इनवाइट किया है। अभी आपको पता है इनके घर में इनकी बेटी हुई है, तो उस वाली उसमें आप किसी को घर पे इनवाइट करते हो सेलिब्रेशन में और फिर उसकी इंसल्ट करते हो, ठीक है। कुछ लोगों ने कहा इनको घमंड आ चुका है पैसे का, ये चीज़। तो मैं आपको मैं आपके साथ डिस्कस भी करती हूँ उन कमेंट्स को जहां पे साफ साफ बोला जा रहा है। <clears throat> दीदी, आपकी गोद भराई में Sachin का क्या अपमान हुआ था? वो बोल रहे हैं अपमान किया तो आप बताओ ना, पाँच महीने पहले ही बात बंद हो गई, क्या हुआ था? तो किसी सब्सक्राइबर ने उनसे पूछा है कि ऐसा क्या हुआ था गोद भराई में कि आ, मतलब वो कह रहे हैं कि आपने उनका अपमान हुआ था। तो Sarita जी ने रिप्लाई किया कि बिल्कुल मैं यही चाहती हूँ कि आप सब लोग पूछो उसकी आईडी पर जाकर कि ऐसा क्या हुआ था कि Sarita ने 40 क्रिएटर के बीच सिर्फ उसको ही बेइज्जत करके निकाला था और लोगों की भी बेइज्जती की, और बाकी सारे क्रिएटर को पूछना चाहिए कि Sarita ने क्या व्यवहार किया। तो ये पूछा जा रहा है उनसे। और फिर से एक कमेंट आया कि आप किसी को बुलाते हैं मेहमान को तो आप उनके साथ बुरा बिहेव किया, जो भी था गलत घबट घर में ही बेइज्जत किया। मैं आपको पॉजिटिव साइड देखी बट नेगेटिव तो आप बहुत ज़्यादा हैं। तो इसमें रिप्लाई इन्होंने किया, यार एटलीस्ट उनको पूछो कि ऐसा क्या किया कि Sarita ने सिर्फ उनकी ही बेइज्जती करी, बताओ। तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ है जो सब्सक्राइबर्स को अभी नहीं पता है। तो ये साफ साफ कह रहे हैं कि उस दिन बेबी सेरेमनी वाले दिन कुछ तो ऐसा Sachin ने किया जिसकी वजह से मुझको ये सब चीज़ें करनी पड़ी। अब एक्चुअली में क्या चीज़ें हैं वो तो ये लोग ही जानते हैं, राइट राइट। तो लोग कह रहे हैं कि आप ही बता दो कि क्या किया, क्लियर तो करो। और अगर हम लोग ये इनकी बात करें, काफ़ी लोग ये कह रहे हैं कि नेहा ने अनफॉलो किया है इनको। कुछ लोग Sachin को कह रहे हैं कि Sachin तो कामिनी से भी जलता है, आग लगाता है देवरानी जेठानी में। kaminisingh के भले ही Sachin से कम सब्सक्राइबर हो, लेकिन कामिनी जैसी पहचान कभी जिंदगी में नहीं बना पाएगा। Sarita जी, आपको गोद भराई के टाइम बोला था कि कामिनी से रिलेशन बनाओ, कामिनी को बुलाओ, बट आपने नहीं बुलाया था। और कुछ लोग, काफी लोग इनसे यही चीज पूछ रहे हैं उनके कमेंट सेक्शन में कि आपने क्यों इंसल्ट करी थी किसी को घर में बुलाकर, आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, और क्यों घमंड दिखाना, वो भी पैसे का, मिलियन फॉलोअर्स का। अच्छा, अगर हम बात करें तो जो Sachin है उनके कमेंट सेक्शन में लोग बोल रहे हैं कि जेठू पगला गया, डीएम में आपके खिलाफ सबूत दे रहा है, चरित्र को गलत बोला, आप प्ले बॉय हो, इस तरह के कमेंट्स किए जा रहे हैं। तो इसमें जो Sachin है उन्होंने खुद रिप्लाई किया है कि मुझे स्क्रीनशॉट जरा शेयर करोगे आप, ईमेल आईडी अपना दिया है इन्होंने कि इस मेरी ईमेल आईडी पे वो स्क्रीनशॉट्स शेयर करो जहां पे वो इस तरह की चीजें सबूत दे रहे हैं। और फिर नीचे कमेंट आया है कि भैया आप, आप कोई Controversy में मत पड़िएगा। तो जिसके जवाब में Sachin बोल रहे हैं कि आप चाहते हो कि मैं गलत जबरदस्त करके ब-, गलत बर्दाश्त करके चुप रहूं।
Sarita आपके बारे में गलत बोल रही है, मेरे पास स्क्रीनशॉट है। तो एक नहीं, दो ऐसे कमेंट्स आए हैं इनके जो कह रहे हैं कि हमारे पास स्क्रीनशॉट है, आपके लिए गलत बोला जा रहा है। और तो नीचे Sachin ने बोला है कि आप मेरे को मेल करो। तो आखिर में ऐसा क्या चीज़ें चल गई, ऐसी क्या चीज़ें हो गई जिसकी वजह से जो दोस्त दोस्त हैं आज उनमें इतनी खटास आ गई है। ठीक है, भले ही अभी प्रॉपर Controversy के रूप में वीडियो ज़रूर नहीं आए, लेकिन बहुत सारी चीज़ें कमेंट सेक्शन में चल रही हैं। तो आखिर में टोटल पिक्चर क्या है? किसी को प्ले बॉय बोला जा रहा है, किसी को घमंडी बोला जा रहा है, कोई इंस्टाग्राम पे अनफॉलो कर रहा है, फॉलो अनफॉलो का ये गेम चल रहा है। भाई आखिर में ऐसा क्या है? तो आप लोगों का क्या कहना है, क्योंकि आप लोग बहुत टाइम से देख रहे हैं, मैंने ज़्यादा वीडियोस देखी नहीं है, मैंने Sarita जी को भी ज़्यादा, मैंने फर्स्ट टाइम देखा उनको, और जो Sachin मनीषा है इनको तो मैंने थोड़े वीडियो से देखना शुरू किया था, राइट। लेकिन कौन सही कौन गलत, एक्चुअल में पूरी पिक्चर तभी आएगी जब हमें और क्लैरिटी होगी, राइट। लेकिन मैं यहाँ पे यही कहना चाहती हूँ कि अच्छे से रहिए, आप लोग तो अच्छे फ्रेंड्स थे, लेकिन इतनी खटास, इतनी ज़्यादा खटास, और एक्चुअल में हुआ क्या था उस दिन जब कह रही है Sarita जी कि एक्चुअली में Sachin ने कुछ ऐसा क्या किया था जिसकी वजह से उसकी इंसल्ट की गई। तो चलो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप लोग क्या एग्री करते हैं मेरे पॉइंट से ये भी ज़रूर मुझे बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and take care. जहाँ से भी आप लोग देख रहे हैं कमेंट्स में प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Bye bye and take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।